नमो नमः। आज हम बच्चों के लिए श्लोक लेके आए हैं। आज हमने ऐसे श्लोकों का चयन किया है जो बच्चों के लिए बहुत उपयोगी हैं। बच्चों को याद करने के लिए बहुत सरल सरल से श्लोक आपको बताने जा रहे हैं। श्लोक हमें शांत करके और तनाव तथा चिंता को दूर करके एक सकारात्मक वातावरण बनाने में मदद करते हैं। आप अपने बच्चों को श्लोकों से परिचित कराइए, क्योंकि उन्हें पढ़ने से प्रतियोगिता, परीक्षा या सामान्य दिन के दौरान उनकी एकाग्रता में सुधार आ सकता है। यह उन्हें तरोताज़ा और केंद्रित रख सकता है। अपने बच्चों को हर दिन श्लोक सुनने के लिए मार्गदर्शन देना बचपन से ही सिखाई जाने वाली एक आदत है, जिससे बड़े होने पर इसका फ़ायदा अवश्य मिलता है। लेकिन ये सीखें कैसे, इसके लिए आपको हम बताते हैं। सबसे पहले प्रत्येक श्लोक का अर्थ समझाएं और प्रत्येक पंक्ति को दो भागों में विभाजित करके बताएं, ताकि आपके बच्चों के लिए इस श्लोक को याद करना आसान हो सके। उन्हें प्रत्येक शब्द का सही उच्चारण करने का अभ्यास कराएं और प्रत्येक शब्द का अर्थ बताएं। धीरे-धीरे आपका बच्चा नियमित अभ्यास से श्लोक को पढ़ना और समझना स्टार्ट कर देगा। श्लोक आपके बच्चों को याद रखने और प्रभावी ढंग से सीखने में मदद करते हैं। यह संज्ञानात्मक क्षमताओं को भी बढ़ाते हैं। इससे एकाग्रता बढ़ती है, फोकस में सुधार होता है और रचनात्मकता को भी बढ़ावा देते हैं। इसके अलावा श्लोक सीखने और पढ़ने से बच्चे में तनाव के स्तर को भी प्रभावी ढंग से कम किया जा सकता है। सबसे पहले लोकप्रिय और महत्वपूर्ण संस्कृत श्लोक के बारे में बताएं, जैसे गायत्री मंत्र, शांति मंत्र, शिक्षक मंत्र। इस तरीके के संस्कृत श्लोक आप अपने बच्चे को सिखाएं। बच्चों के लिए ये श्लोक सकारात्मक व्यवहार विकसित करने और उन्हें जीवन का एक मूल्यवान सबक देने में मदद कर सकते हैं। तो आज हम बच्चों के लिए सबसे आसान श्लोक बताने जा रहे हैं और ये श्लोक प्रत्येक बच्चे को आना ही चाहिए, सभी को आना चाहिए। इस श्लोक को पढ़ने से हमारे अंदर विशेष ऊर्जा का संचार होता है। तो चलिए देखते हैं वो श्लोक कौन सा है। सबसे पहले हम गायत्री मंत्र को पढ़ेंगे। इसे महामंत्र या सावित्री मंत्र भी कहा जाता है। यह श्लोक सबसे पूजनीय मंत्र है और सूर्य को समर्पित है। बच्चे को सुबह सूर्य की रोशनी में यह पाठ जरूर कराएं। इससे उनका दिमाग तरोताज़ा हो जाएगा और उन्हें विटामिन डी भी मिलेगा। तो चलिए पढ़ते हैं कि गायत्री मंत्र कैसे पढ़ा और कैसे समझा जाता है। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
जिसका अर्थ है, हे भगवान उद्धारकर्ता, आप सभी जीवन का आधार हैं, स्वयंभू हैं और जिनका स्पर्श हर आत्मा को कष्टों से मुक्त करता है, जो ब्रह्मांड में प्रवेश करता है और हर प्राणी का भरण पोषण करता है, पूरे ब्रह्मांड का निर्माता है और जो खुशी का आशीर्वाद देता है। भगवान इस ब्रह्मांड के शुद्धतम रूप और पवित्र करता, वह हमारे मन को प्रबुद्ध करें और हमारी बुद्धि को प्रेरित करें। गायत्री मंत्र सबसे शक्तिशाली मंत्रों में से एक माना जाता है। यह पहली बार हिंदू धर्म ग्रंथ ऋग्वेद में सामने आया और इसका श्रेय प्राचीन ऋषि विश्वामित्र को दिया गया। अब हम आपको दूसरा मंत्र बताने जा रहे हैं, शांति मंत्र। शांति मंत्र के चार मंत्र दिए गए हैं। चार भाग में आपको पूरा शांति मंत्र के बारे में बताया जाएगा। इनको कैसे पढ़ा जाता है हम आपको इस श्लोक में बताते हैं। ओम सहनावतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावतीतमस्तु मा विधि विषावहै। ओम शांति शांति। इसका अर्थ क्या है? ओम सहनावतु अर्थात हम दोनों साथ साथ एक साथ पोषण करें। छात्र और शिक्षक तीव्रता के साथ तालमेल बिठाकर काम करें और हमारी शिक्षा कुशल और प्रभावशाली हो और हमारे बीच कोई दुश्मनी ना हो, सभी के लिए शांति हो। दूसरा शांति मंत्र क्या है? ओम सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु, सर्वेषां शांतिर्भवतु, सर्वेषां पूर्णं भवतु, सर्वेषां मंगलं भवतु, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। इसका अर्थ क्या है? सभी के लिए शुभता, सभी के लिए शुभता, शांति, परिपूर्णता और समृद्धि हो। सभी खुश रहें और विकलांगता से मुक्त हों। सभी दूसरों की भलाई के बारे में सोचें और कोई भी दुख से पीड़ित ना हो। ठीक है। तीसरा शांति मंत्र क्या है? अस्तो मा सद्गमय, तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्योर्मा अमृतम गमय, ओम शांति शांति ही।
इसका अर्थ क्या है? अस्तो मा सद्गमय, अस्तो मा असत्य से सत्य की ओर ले जाओ। हे भगवान, हमें असत्य से सत्य की ओर ले चलो। तमसो मा ज्योतिर्गमय, अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाओ। और मृत्योर मा अमृतम गमय, और मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। सभी के साथ शांति बनी रहे। आया समझ में? हे भगवान, हमें असत्य से सत्य की ओर, अंधकार से प्रकाश की ओर और मृत्यु से अमरता की ओर ले चलो। सभी के साथ शांति बनी रहे। ये तीसरा शांति मंत्र है। अब अंतिम और चौथा शांति मंत्र आपको बताने जा रहे हैं, वो क्या है? ओम पूर्णमदः पूर्णम इदम पूर्णात् पूर्णम उच्यते, पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णम एवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। ये सभी श्लोक आपने अधिकांशतः सुने होंगे, लेकिन आप अपने बच्चों को इन श्लोकों के बारे में अवश्य बताएं। तो इस श्लोक का अर्थ क्या है? जिसका अर्थ है वह ईश्वर ही है, वही परम सत्य है। यह पूर्ण है, निरपेक्ष है और निरपेक्ष से भी ऊपर उठ जाता है। यहाँ तक कि जब पूर्ण में से पूर्ण हटा दिया जाए तब भी वह बना रहता है। तो ईश्वर सत्य है, ईश्वर ही पूर्ण है। इसके बाद जो ज़रूरी श्लोक है, इम्पोर्टेंट श्लोक है, वो हर बच्चे को आना चाहिए, गुरु मंत्र। गुरु की आराधना कैसे करें, गुरु के लिए किस श्लोक को बोलें, किस श्लोक को याद करें, ये हर बच्चे को आना चाहिए। शिक्षक को नमस्कार है जो उन्हें हिंदू त्रिमूर्ति के बराबर बताता है। त्रिमूर्ति कौन? ब्रह्मा, विष्णु, महेश। तो गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर् देव महेश्वरा, गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। शिक्षक जो होता है वो ब्रह्मा विष्णु के समान होता है। गुरु महेश्वर है, शंकर भगवान है। गुरु सर्वशक्तिमान के समान है, गुरु सभी शक्तियों के समान है। तो बताया गया है कि त्रिमूर्ति के बराबर बताया गया है, ब्रह्मा विष्णु महेश के बराबर शिक्षक को, गुरु को यहाँ पे बताया गया है। एक गुरु पर श्लोक और आना चाहिए, गुरुवे सर्वा, गुरु ही सब कुछ है। गुरुवे सर्वा लोकानाम विसजे भवरोहिणाम निधाये सर्व विद्यानाम श्री दक्षिणामूर्ते नमः। जिसका अर्थ क्या है? हम दक्षिण के भगवान सार्वभौमिक गुरु को नमन करते हैं, जो पूरे विश्व के शिक्षक हैं और दुनिया के सभी रोगों के इलाज करता है। इसके बाद जो श्लोक बच्चों को आना चाहिए वो है विद्यार्थी श्लोक।
देखिए श्लोक कितने सरल सरल हैं, आसानी से इनको बोला जा सकता है, याद किया जा सकता है। तो विद्यार्थी श्लोक कैसे है? विद्यार्थे लब्धेय विद्याम, धनार्थी लब्धेय धनम, पुत्रार्थी लब्धेय पुत्रान, मोक्षार्थी लब्धेय गाथिम। इसका अर्थ क्या है कि विद्यार्थी लभते माने चाहता है, आकांक्षा करता है। विद्यार्थी विद्या की आकांक्षा करता है। ज्ञान की आकांक्षा करो, वो तुम्हें मिल जाएगा। और धनार्थी लभते धनम, धन की आकांक्षा करो, धन की लालसा करो, वह तुम्हें मिल जाएगा। पुत्रार्थी लभते पुत्रान, बच्चा मांगो, बच्चे की आकांक्षा करो, वह तुम्हें मिल जाएगा। और मोक्षार्थी लभते गाथिम, और मोक्ष के लिए प्रयास करो और तुम उस तक पहुंच जाओगे, वो भी तुम्हें मिल जाएगा। तो इसका मतलब है कि चाहने से और करने से क्या चीज़ प्राप्त नहीं हो सकती है, अर्थात सब कुछ प्राप्त हो सकता है। इसके बाद जो श्लोक महत्वपूर्ण है वो गणेश भगवान का श्लोक है, वक्रतुंड श्लोक। यह श्लोक आपकी सफलता के रास्ते में आने वाली किसी भी बाधा को दूर करने के लिए भगवान गणेश का आशीर्वाद मांगने के बारे में है। आप कोई भी काम आरंभ करें, इस श्लोक के साथ प्रारंभ करना चाहिए। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ, निर्विघ्नं कुरु मे देवा सर्वकार्येषु सर्वदा। किसी भी काम को प्रारंभ करें, ये श्लोक जरूर आना चाहिए। इस श्लोक को बोल के कार्य प्रारंभ करें। जिसका क्या अर्थ है? हे घुमावदार सूंड और विशाल शरीर वाले तथा लाखों सूर्य की चमक रखने वाले भगवान, मैं अपनी नई शुरुआत को अनुग्रहित करके और काम शुरू करने पर सभी बाधाओं को दूर करने के लिए आपका आशीर्वाद चाहता हूँ। एक बार श्लोक को और पढ़ते हैं। वक्रतुंड महाकाया सूर्यकोटि संप्रभ, निर्विघ्नं कुरु मे देवा सर्वकार्येषु सर्वदा। जिसका अर्थ है, हे घुमावदार सूंड और विशाल शरीर वाले और लाखों सूर्यों की चमक रखने वाले भगवान, मैं अपनी नई शुरुआत को अनुग्रहित करने और काम शुरू करने पर सभी बाधाओं को दूर करने के लिए आपका आशीर्वाद चाहता हूँ। आप हमें, हे गणेश भगवान, आप हमें आशीर्वाद प्रदान करें। इस श्लोक को अवश्य याद करें, नियमित अभ्यास करें और सहज ही याद हो जाएगा। इसके बाद ज्ञान की देवी सरस्वती से प्रार्थना करने के लिए इस श्लोक को जरूर पढ़ें।
ये सरस्वती श्लोक है। या कुंदेन्दु तुषार हार धवला, या शुभ्रा वस्त्रावृता, या वीणा वरदंड मंडित करा, या श्वेत पद्मासना, या ब्रह्माच्युत शंकरा प्रभृतिभिः देवै सदा पूजिता, सा मां पातु सरस्वती भगवती निशेष जाड्यापहा। अब इस श्लोक का अर्थ क्या है? या कुंदेन्दु तुषार हार धवला, देवी सरस्वती धवला मने चांदनी, तुषार बर्फ, तो देवी सरस्वती चांदनी, बर्फ और मोती की तरह कैसी हैं? धवला, सफ़ेद हैं और सुशोभित हैं। शुभ्रावस्थाव्रता, शुद्ध हाथी दांत सफ़ेद, जहाँ वह अपने दोनों हाथों में वीणा बजाती हैं, वहीं अन्य दो हाथों से आशीर्वाद या आवश्यकता पड़ने पर दंड भी देती हैं। वह एक सुंदर सफ़ेद कमल पर बैठी हैं। श्वेत पद्मासना, वे एक सुंदर सफ़ेद कमल पर बैठी हैं। या ब्रह्माच्युत शंकरा, देवी सरस्वती की पूजा सभी देवताओं ब्रह्मा प्रभृति विहि माने कि ब्रह्मा निर्माता, विष्णु रक्षक और महेश्वर संहारक द्वारा की जाती है। उन सरस्वती की पूजा किसके द्वारा? ब्रह्मा, विष्णु, महेश, तीनों तीनों भगवान के द्वारा की जाती है, जो कि ब्रह्मा निर्माता हैं, विष्णु संरक्षक हैं और महेश्वर संहारक हैं। इन तीनों के द्वारा माँ सरस्वती की पूजा की जाती है। सा माम पातु सरस्वती भगवती निशेष जाड्यापहा। हे देवी सरस्वती, मेरे जीवन से सभी बाधाओं को दूर करें और मुझे आश्रय दें। उम्मीद है आपको पूरा अर्थ समझ में आ गया होगा। हे देवी सरस्वती, चांदनी बर्फ और मोती की तरह आप सफ़ेद हैं और सुशोभित हैं। जहाँ वह अपने दोनों हाथों में वीणा बजाती हैं, वहीं अन्य दो हाथों से आशीर्वाद या दंड देती हैं। वह एक सुंदर सफ़ेद कमल पर बैठी हैं। देवी सरस्वती की पूजा सभी दिव्य देवताओं द्वारा की जाती है। दिव्य देवता कौन से? सभी दिव्य देवता ब्रह्मा निर्माता, विष्णु संरक्षक और महेश्वर संहारक द्वारा की जाती है। हे देवी सरस्वती, मेरे जीवन से सभी बाधाओं को दूर करें और मुझे आश्रय प्रदान करें, मुझे अपना आशीर्वाद दें। इसके बाद सफलता और समृद्धि के लिए देवी की प्रार्थना करने के लिए ये सर्व कल्याणकारी मंत्र है। इस श्लोक का जरूर पाठ करें और ये श्लोक सभी को जरूर याद होना चाहिए। हर सफलता और समृद्धि के लिए है। सर्व मंगल मांगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमोस्तुते।
जिसका अर्थ क्या है? हे सभी शुभताओं की देवी, सर्वमंगल मंगले, सभी शुभताओं की देवी, शिवे सर्वार्थ साधिके, जो इतनी सामंजस्यपूर्ण हैं, हमारे उद्देश्यों को पूरा करने वाली हैं और शरण देने वाली हैं, शरण शरण नेत्रम्बिके, जो शरण देने वाली हैं, जिनकी तीन आंखें हैं और वह सुनहरे रंग की हैं। ऐसी हे देवी आपको हमारा नमस्कार है। हे गौरी नारायणी आपको मेरा नमस्कार है। इसके बाद ज्ञान की देवी से प्रार्थना करें और ज्ञान प्राप्त करने के लिए उनका आशीर्वाद प्राप्त करें। इसके लिए एक श्लोक है सरस्वती नमस्तुभ्यम। सरस्वती नमस्तुभ्यम वंदे काम रूपिणी विद्या आरंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। जिसका अर्थ क्या है? देवी सरस्वती को मेरा नमस्कार है। आप आशीर्वाद दें और हमारी सभी आकांक्षाओं को पूरा करें। चूँकि मैं ज्ञान की ओर अपना मार्ग शुरू कर रहा हूँ, मैं आपका आशीर्वाद चाहता हूँ। क्या मैं अपना लक्ष्य पूरा कर सकता हूँ? हे देवी माँ सरस्वती, आप मुझे आशीर्वाद प्रदान करें। अगला जो हम श्लोक बताने जा रहे हैं वो विष्णु का ही अवतार है। हयग्रीव भगवान विष्णु के अवतार हैं, उन्हीं की स्तुति की जा रही है। बच्चे स्कूल में अपना दिन शुरू करने से पहले इस श्लोक का पाठ करें। ज्ञानानंदमयं देवं निर्मला स्फटिकाकृतिम आधारम सर्वं विद्यानां हयग्रीवम उपस्मे। जिसका अर्थ है, हय कहते हैं घोड़े को, घोड़े के मुख वाले भगवान श्री हयग्रीव को नमस्कार है। आप संसार की समस्त विद्याओं के अधिष्ठाता ईश्वर हैं। हम आपसे प्रार्थना करते हैं, कृपया हमें ज्ञान और बुद्धि का आशीर्वाद दें। एक श्लोक है दीपम श्लोक। यह श्लोक दीपक से प्रार्थना है कि दीपक में जैसे उजाला है वैसे ही मेरे जीवन में भी उजाला भर जाए। तो श्लोक क्या है? शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमोस्तुते। अर्थात वह जो हमारा प्रकाश है, जो शुभता, समृद्धि, अच्छा स्वास्थ्य, प्रचुर धन लाता है और बुद्धि के शत्रु का नाश करता है, ऐसे दीपक को हमारा बारंबार नमस्कार है। क्या अर्थ है? वह दीपक जो हमारा प्रकाश है, जो शुभता, समृद्धि, अच्छा स्वास्थ्य, प्रचुर धन लाता है और बुद्धि के शत्रु का नाश करता है, ऐसे दीपक को हमारा बारंबार नमस्कार है। इसके बाद जो श्लोक हम बताने जा रहे हैं, जो सबके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, जिसके बिना किसी का कोई गुजारा नहीं चलता है, लक्ष्मी श्लोक।
यह प्रार्थना आरती पूजा के दौरान, ये कोई भी प्रार्थना करें, आरती करें या पूजा करें, उस दौरान धन की देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए ये श्लोक है। नमस्ते अस्तु महामाये श्री पीठे सुरा पूजते, शंखम चक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। जिसका अर्थ क्या है? नमो अस्तुते महामाये, महालक्ष्मी को नमस्कार है। श्री पीठे सुरा पूजते, जो सृष्टि का कारण है और जिनकी सुरों द्वारा पूजा की जाती है। शंख चक्र गदा हस्ते, जो हाथों में शंख चक्र और गदा से सुशोभित हैं, उस देवी को नमस्कार है। मैं आदर पूर्वक आपके सामने सिर को झुकाता हूँ। नमस्ते अस्तु महामाये श्री पीठे सुरा पूजते, शंखम चक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। ऐसी महालक्ष्मी को बारंबार नमस्कार है। इस तरीके से हमने कुछ सरल सरल श्लोकों को आपको बताया, जो अपने बच्चों को आप नियमित अभ्यास कराइए और जो हर बच्चे को आना भी चाहिए। इन श्लोकों को पढ़ने से एकाग्रता बढ़ती है और रचनात्मकता भी बढ़ती है। इसके अलावा श्लोक सीखने और पढ़ने से बच्चों में तनाव के स्तर को भी प्रभावी ढंग से कम किया जा सकता है। उम्मीद है आपको ये श्लोक अवश्य पसंद आए होंगे। अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें। धन्यवाद।